Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है synthesis of disopyramide phosphate. और इस वीडियो में हम लोग Disopyramide phosphate का स्ट्रक्चर, उसकी Synthesis और यूजेस को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे और थोड़ी सी उसकी Mechanism वगैरह को भी समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से उसकी Synthesis जो है वो की जाती है। तो मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। Disopyramide phosphate, जैसा कि अपने पिछले वीडियो में classification of anti arrhythmic drugs में हमने डिस्कस किया था, it is a class one A, इसको क्लास वन, वन में भी रख सकते हैं आप, क्लास फर्स्ट में, और उसमें भी किसके अंदर पर्टिकुलरली क्लास वन ए के अंतर्गत रखते हैं, जो कि एंटी अरिथमिक एजेंट के तरीके से यूज होती है या फिर कार्डियक डिप्रेसेंट प्रॉपर्टी भी जो है इसके अंदर पाई जाती है। क्योंकि ये क्लास वन ए है तो ये सोडियम चैनल जो है उनको क्या करेगी, ब्लॉक करेगी, और फेज जीरो जो है एक्शन पोटेंशियल का वहां पर जाकर के क्या करेगी, काम करेगी। कुछ थोड़ा सा जो इसका इफेक्ट जो है वो पोटेशियम चैनल्स पे भी होता है, ये पोटेशियम चैनल को भी ब्लॉक करती है at the phase zero of the action potential. It is also increases the time of action potential duration, जो एक्शन पोटेंशियल का ड्यूरेशन है उसको भी क्या करती है, बढ़ाती है। तो इसीलिए हम लोग इसको कार्डियक एरिथमिया में क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। ये अगर हम बात करें इसका मेटाबॉलिज्म की, तो ये ड्रग कुछ पार्शली मेटाबॉलाइज्ड होती है लीवर में जा कर के, जहाँ पर ये एन डी एल्काइलेटेड मेटाबोलाइट में टूटती है और फिर अपना जो एक्शन है इसका एंटी अरिथमिक वाला वो क्या है, वो शो करती है। अब बात करें इसके स्ट्रक्चर की, तो it is an, आप कह सकते हो कि ये एक an it is an organo amino phosphate derivative from disopyramide. और इसके लिए जो हम अगर इसको केमिकली इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो हम ये जो लाइन बड़ी सी लिखी हुई है इसको भी हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे इसके स्ट्रक्चर को समझने के लिए। आप कह सकते हो कि ये ब्यूटामाइड जो कि एक मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड एमाइड होता है। ब्यूटेनामाइड का मतलब क्या हो गया, ब्यूटेन मतलब चार कार्बन की रिंग होगी, सॉरी चेन होगी, और वहाँ पे एमाइड ग्रुप यानी कि सी ओ एन एच टू जो है वो लगा होना चाहिए, ठीक है। सी ओ एच में से ओ एच हटा करके एन एच टू लगा देंगे तो क्या हो जाता है, एमाइड बन जाता है। और ब्यूटेन मतलब चार कार्बन, ठीक है। और इसके ऊपर हमको सब्स्टिट्यूशन करना है किसका, डाई आइसो प्रोपाइल एमिनो, यानी कि जो है आइसोप्रोपाइल ग्रुप है अमीनो ग्रुप के ऊपर, ठीक। और वो कहाँ पे होगा, पोजीशन नंबर फोर पे, यानी इस चार कार्बन पे चौ, चौथे कार्बन पे ये ग्रुप लगा होगा। इसके साथ ही साथ जो दूसरा कार्बन है उसका, उस पे एक फिनाइल रिंग और एक जो है पायरिडीन रिंग जो है वो वहाँ पर दूसरे कार्बन पे ही लगानी है। आइए अब इसी को हम लोग बना करके देखेंगे। पहले आईयूपीएसी नेम देख लेते हैं, इसी से इसका आईयूपीएसी नेम भी बना हुआ है। It is four dipropyl amino two phenyl two pyridine two two yl butanamide phosphoric acid. हम फॉस्फोरिक एसिड इसलिए लिख दे रहे हैं क्योंकि हमको Disopyramide phosphate का स्ट्रक्चर लिखना है, तो हम लोग उसका आईयूपीएसी नेम यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, कैसे इसका नाम लिखेंगे हम, कैसे इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे। सबसे पहले हमको ब्यूटेनामाइड बनाना है, तो ब्यूटेनामाइड लिखने के लिए हम लोग इसको सिंपली इस तरीके से लिख सकते हैं। पहले हम अपने चार कार्बन बना लेते हैं, एक, ठीक है, इससे जुड़ा हुआ हमने लिखा दूसरा कार्बन, इससे जुड़ा हुआ हमारा तीसरा, फिर इससे जुड़ा हुआ हमारा चौथा कार्बन, ठीक है। चार कार्बन होंगे तो क्या बोलोगे आप उसको, ब्यूटेन बोलते हैं ना। अब मैंने कहा कि यहाँ पे ब्यूटेनामाइड है तो पहले कार्बन पे हम लोगों को यहाँ पे, क्योंकि आप सभी जानते हैं एसिड और एसिड डेरिवेटिव जो होते हैं वहाँ पे नंबर वन जो है उन्हीं के, उसी कार्बन को कहा जाता है जहाँ पर हमारा कार्बोनिल ग्रुप जो है वो लगा होता है, ठीक। यहाँ पे अब हमको लगा देना है क्या, एन एच टू, ये हमारा हो गया एमाइड ग्रुप। हमने कहा कि यहाँ पर दूसरे और चौथे कार्बन पे ही सारे सब्स्टिट्यूशन है, तो हम चौथे कार्बन वाली अभी बात करते हैं। चौथे कार्बन पे यहाँ पर di propyl, uh, two, uh, pro, uh, propyl amino, ये टू का मतलब है कि ये अमीनो ग्रुप पे किस नंबर से हमारा ये प्रोपेन, अ, जो, अ, तीन कार्बन की चेन होगी वो कहाँ पे जुड़ी होगी, ठीक है। तो इसमें अमीनो ग्रुप है, अमीनो ग्रुप मतलब नाइट्रोजन, तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, नाइट्रोजन। इस नाइट्रोजन पे हम क्या कह रहे हैं, प्रोपेन है। प्रोपेन भी जो है वो किस प्रकार से है कि प्रोपेन का जो दूसरा कार्बन है वो इस नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, यानी एक हमारा ये कार्बन हो गया, प्रोपेन रिंग है, यानी कि जो दूसरा कार्बन है यानी कि आइसोप्रोपाइल ग्रुप जो है यहाँ पे लगा हुआ है, आइसो मतलब ये वाला, ठीक है। यहाँ पे हो गया सी एच थ्री। इसी तरीके से डाई है, डाई मतलब दो बार है तो दो बार लिख लेते हैं, that is C H C H three, और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा सी एच थ्री। तो ये हो गया, यहाँ का काम हो गया, जो हमारा चौथे नंबर पे सब्स्टिट्यूशन था उसका काम हो गया। अब दूसरे नंबर पे देखिए क्या लगा है, टू फिनाइल, तो यहाँ पर एक जो है हम लोग क्या लगा लेते हैं, फिनाइल रिंग लगा लेते हैं। फिनाइल रिंग का मतलब क्या होता है भाई, बेंजीन के ऊपर, यानी सी सिक्स एच फाइव, बेंजीन में से एक हाइड्रोजन निकाल लेंगे तो उसी को हम क्या कहेंगे, फिनाइल रिंग। और एक हमारी पायरिडीन रिंग है, तो पायरिडीन रिंग क्या होती है, बिल्कुल वैसी बेंजीन जैसी, बस उसमें क्या होता है कि यहाँ पर एक जो है हमारे पास क्या होगा, नाइट्रोजन होगा, कार्बन को हटा करके क्या लगा देना है, नाइट्रोजन लगा देना। ये जो अब बना, अब हमको जहाँ जहाँ हमको लग रहा है कि वैलेंसी पूरी नहीं, हम वैलेंसी पूरी कर देते हैं। इस कार्बन पे आप देख रहे हो कुछ नहीं लगाना है, हाइड्रोजन लगा दीजिए। यहाँ पे भी कुछ नहीं लगाना है, हाइड्रोजन लगा दीजिए। ये क्या बन गया, disopyramide, this is disopyramide. और इसी में अगर हम लोग H three P O four जोड़ दें तो हमारा बन गया डाई, Disopyramide Phosphate, जो कि आज की हमारी ड्रग है। तो इतना आसान स्ट्रक्चर है इसका। अब अगर हमको कभी भी Synthesis पढ़नी है तो हमको पहले क्या समझना होता है, स्ट्रक्चर समझना होता है। अगर आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया तो आप ये समझ जाइएगा कि आपको जो है पूरा का पूरा जो है वो भी समझ में आने वाला है। इसकी Synthesis जो है, Synthesis तो मैं आसान कर लूँगा ताकि वीडियो बड़ा ना बने। देखा आपने यहाँ पे ये एक सब्स्टिट्यूशन है चौथे नंबर के कार्बन पे, इसकी चाहे तो नंबरिंग आप कर सकते हैं वन टू थ्री एंड फोर। याद रखिएगा वन हमेशा इसी कार्बन को रखना है, क्योंकि ये क्या है, मैंने पहले कहा it is a monocarboxylic acid amide. तो जो एसिड के डेरिवेटिव्स होते हैं, एमाइड या एसिड या ए, ए, जो जितने भी कार-, कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव होते हैं, उनको हम लोग हमेशा उस कार्बन को नंबर वन रखते हैं जहाँ पर क्या होता है, आ, C double one O group या कार्बो, आ, कार्बोनिल या कार्बोक्सिल जो भी ग्रुप है वो यहाँ पर प्रेजेंट हो, ठीक। तो ये जो आपने, अ, देखा, इसी से, इसी से हम लोग इसे नंबरिंग कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे ये सारे सब्स्टिट्यूशन हमको लगाने हैं, एक फिनाइल ग्रुप लगाना है, एक पायरिडीन लगाना है, और इसके बाद सारा का सारा आपका खेल जो है वो साफ हो जाता है। अब बात करते हैं Synthesis की, तो हमारे जो डाइसोपायरामाइड है उसकी जो Synthesis है वो हम स्टार्ट करते हैं फ्रॉम टू ब्रोमोपायरिडीन और टू फिनाइल एसिटोनाइट्राइल। इन दोनों के प्रेजेंस में हम लोगों का रिएक्शन होगा। मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो। आप इसके स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल से अभी हमने स्ट्रक्चर पहले डिस्कस कर लिया तो उसके बाद जो है आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली। और यहाँ पे हमें सिर्फ देखना है कि कहाँ कहाँ पे रिएक्शन हो रही है और क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ बी आर है, यहाँ एच है, ये दोनों एक दूसरे के साथ क्या आ जाएंगे, निकलेंगे यहाँ से, ठीक। और जब ये एक साथ निकलेंगे तो क्या निकल जाएगा यहाँ से, एच बी आर जो है वो बाहर निकलेगा, ठीक है। एच बी आर बाहर निकलेगा, ये जो हमारा कार्बन है एसिटोनाइट्राइल का, ये कार्बन जो है हमारे ब्रोमोपायरिडीन के इस रिंग के ऊपर क्या हो जाएगा, ब्रोमीन को हटा करके और क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। तो जोड़ देना है। और ये रिएक्शन किसके प्रेजेंस में होती है, हमारा सोडियम एमाइड जो है उसके प्रेजेंस में हम करेंगे, ठीक। सिंपल सा देखिए यहाँ पर इसको हमको क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये ये हमारा ब्रोमोपायरिडीन का पायरिडीन रिंग थी, ये इस जो हमारा फिनाइल सब्स्टिट्यूटेड जो हमारा एसिटोनाइट्राइल था उसके कार्बन पे क्या हो गया, यहाँ पे जुड़ गया। और यहाँ पर सी एन बिल्कुल वैसे ही था और बाकी कुछ और बदलाव यहाँ पर नहीं किया हमने। अब इसकी रिएक्शन जो हमारा two phenyl two pyridine pyridine two yl acetonitrile बना है, इसकी रिएक्शन हमको two chloro N N di isopropyl ethanamine, इसके कई सारे नाम आपको मिल जाएंगे अलग अलग। मैं जो सबसे मुझे आसान नाम समझ में आया जो मैंने लिखा है वो मे भी सही हो, <laughs> मैं चेक कर लीजिएगा एक बार। और इसी को जो है हम लोग यहाँ पर लेकर के चलेंगे। एन एन का मतलब इस नाइट्रोजन पे दो बार जो है डाई आइसोप्रोपाइल, आइसो ये आइसोप्रोपाइल चेन है और ये कहाँ पे लगी हुई है, हमारे नाइट्रोजन पे लगी, इसीलिए एन एन डाई आइसोप्रोपाइल है। और इस पे क्या लगा हुआ है, इथाइल लगा हुआ है, और इसको हम नाइट्रोजन लगा इसीलिए हम इसके क्या बोलेंगे, इथाइल एमीन बोलेंगे। और इसके दूसरे कार्बन पे, क्योंकि ये पहला कार्बन है दूसरा कार्बन, इस दूसरे कार्बन पे क्या लगा हुआ है, दूसरे नंबर पे क्लोरो लगा हुआ है, इसीलिए two chloro N N di isopropyl ethyl amine मैं इसको कह रहा हूँ। अब ये आप समझ रहे हैं ये वही चेन है जो हमको वहाँ पे चाहिए थी हमारे ड्रग के अंदर, तो वही चेन हमको यहाँ मिल जा रही है। तो हमने क्या करना है, यहाँ पर भी सेम रिएक्शन होगी in the presence of N A N O two, यहाँ पर भी एन ए एन ओ टू डालना है, यहाँ से एच, यहाँ से सी एल, क्या निकलेगा भाई, एच सी एल निकलेगा। अभी क्या निकल रहा था, एच बी आर निकल रहा था, अभी क्या निकल गया यहाँ पे, एच सी एल निकल गया। ये पूरा का पूरा हमारा N N di isopropyl ethyl amine जो ग्रुप है ये कहाँ पे जुड़ जाएगा, इस कार्बन पे जोड़ देना है। सिंपल से उठाइए, कुछ नहीं बदलाव करना है, सिंपल इस कार्बन पे इस पूरे के पूरे ग्रुप को हमको क्या करना है, जोड़ देना है, ठीक। अब जो ये डेरिवेटिव बन रहा है हमारा, इस डेरिवेटिव को हम लोगों को सिंपली इट इज़ डाई आइसोपायरामाइड का जो सी एन वाला हमारा जो uh, बन रहा है ग्रुप, आप सभी को मालूम है, हम लोगों ने कई बार डिस्कस किया है कई सारे Synthesis में जब यहाँ पे सी ट्रिपल बॉन्ड एन होता है और हम अगर उसकी हाइड्रोलिसिस करते हैं तो सी एन ग्रुप को हम सी ओ एच ग्रुप में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसका वीडियो मैंने पहले भी डाल रखा है, आप वहाँ से भी देख सकते हो या किसी भी किताब में आप देख सकते हैं, अ, इसकी Mechanism. तो सी एन ग्रुप को हमको C O H, C O H group में हम कन्वर्ट करते हैं अगर हम हाइड्रोलिसिस करते हैं। हम यहाँ पे एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में इसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस करेंगे, लास्ट स्टेप से पहले इसको रोक लेंगे। देखिए तो फिर क्या बन जाता है, यहाँ पे एमाइड ग्रुप आ जाएगा। ठीक है, एसिड ग्रुप ना आने की जगह क्या आ जाएगा, यहाँ पर एमाइड ग्रुप आएगा। तो C O C, C O C O, sorry, C O O H की जगह पर सी ओ, और अगर हम यहीं पर फिर से पानी डाल देते हैं, एक स्टेप आगे बढ़ जाते तो क्या होता है, एमोनिया अलग हो जाती है और ओ एच ग्रुप आ जाता है यहाँ पे एसिड। तो ये सी एन से पार्शियल हाइड्रोलिसिस करनी है, फुल हाइड्रोलिसिस नहीं करनी है इसकी। In the presence of H two S O four जो सी एन ग्रुप है वो किस में चली जाएगी, हमारा सी ओ एन एच टू में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा और आपको क्या मिलेगा, डाइसो। और कहीं कोई बदलाव नहीं करना, जहाँ जहाँ हाईलाइट है वहीं वहीं बदलाव करना है। यहाँ पे सी एन को हमको पार्शियल हाइड्रोलिसिस के द्वारा सी ओ एन एच टू में क्या करना है, कन्वर्ट करना है। डाई आइसोपायरामाइड जो है वो हमारा बन जाएगा। और अगर इसी को हम लोग अगर एस टी, अम, क्या नाम है, अ, फॉस्फोरिक एसिड के साथ ले लें तो डाई आइसोपायरामाइड phosphate मिल जाएगा, जिसका स्ट्रक्चर अभी आपने देखा था। बस डॉट लगा करके यहाँ पे S T three O, sorry, S three P O three आपको, सॉरी, पी ओ फोर लिख देना है और आपका क्या बन जाएगा, डाई आइसो पायरा, अ, अ, सॉरी, अ, Disopyramide phosphate जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो दिस इज द Synthesis. एक बार फिर से देख सकते हैं आप कि हमको, अ, टू ब्रोमो पैरामिड, अ, पैरिडीन लेनी है और टू फिनाइल एसिटोनाइट्राइल लेना है। यहाँ से क्या निकालना है, बी आर, यहाँ पे क्या निकालना है, एच, एच बी आर बाहर निकल जाएगा। ये पूरा का पूरा इस पे क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा या उस पे जुड़ जाएगा, दोनों की बात एक ही है, ये जुड़ गए। यहाँ पर फिर हमने क्या क्या किया, two chloro N N di isopropyl ethanamine को लिया और इसकी आपस में क्या करा दी, रिएक्शन करा दी। जब इन दोनों की आपस में रिएक्शन हुई तो यहाँ से एच, यहाँ से सी एल जो है वो बाहर निकला, एच सी एल बाहर निकल गया। एन एन एच टू की प्रेजेंस में फिर से रिएक्शन कराई हमने, ये पूरा का पूरा क्या हो गया, इस कार्बन पे जुड़ गया। इसके बाद फिर हमने पार्शियल हाइड्रोलिसिस करा दी और ये सी एन जो है वो C O N H two group में, एमाइड ग्रुप में क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया। हमको हमारी ड्रग जो है, अ, डाइसोपायरामाइड मिल गई। इसके बाद हमने इसको सिंपल, अ, फॉस्फोरिक एसिड के साथ, अ, ऐड किया और उसमें हमको क्या मिल गया, डाई आइसोपायरामाइड, अ, फॉस्फेट जो है वो हमको प्राप्त हो गई। इसका यूज़ क्या है, इसका यूज़ बहुत ही सिंपल सा है। ये डिफरेंट टाइप के, अ, एंटी एरिथमिक एजेंट के रूप में यूज़ किया जाता है। एरिथमिया जहाँ पर हार्ट रेट कम हो जाती है, क्योंकि ये आपने पहले कहा कि ये ड्यूरेशन को बढ़ा रहा है, अगर ड्यूरेशन को बढ़ा रहा है एक्शन पोटेंशियल के, तो इसका मतलब कि क्या करेगा, हमको, अ, उस प्रकार की एरिथमिया में काम करेगा जहाँ हार्ट रेट कम हो रही होगी। ठीक है, और इसके साथ ही साथ कुछ स्पेशल एरिथमिया लाइक, अ, आर्टियल फाइब्रिलेशन या फिर वेंट्रिकुलर एरिथमियाज में भी इस एजेंट का प्रयोग हम लोग कर सकते हैं। तो दिस वाज, अ, हमारा आज का ड्रग, अ, Disopyramide phosphate, जिसकी Synthesis और उसके स्ट्रक्चर और थोड़ा सा यूज़ हमने आज देखा। और इसकी mechanism of action हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं पुराने वीडियो में, और जो हमने स्टार्टिंग के पॉइंट्स आपको बताए थे that is you can use that as per the, uh, mechanism also. तो अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछेगा, मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा।
वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अभी तक आपने देखा तो मे बी आपको पसंद आया हो, और अपने अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और ताकि मैं और भी इस तरीके की वीडियो आपके लेके आ सकूँ। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।